हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? आशा है कि बहुत बढ़िया होंगे और स्वस्थ होंगे। आज हम आपको दोस्तों इस video में टेक्समो का जो V4 का submersible का जो पंप रहता है उसके बारे में जानकारी देंगे। दोस्तों हमारी मोटर जो रहती है टेक्समो, उसका ये पंप है दोस्तों, और ये जाम हो चुका है देखिए पूरी तरह। और इसके जाम होने के क्या-क्या कारण रहते हैं दोस्तों वो भी इसमें आप video में हम आपको बताएंगे, तो video पे लास्ट तक बने रहें। हम आपको इसको खोलकर और फिटिंग करके भी दिखाएंगे। तो चलिए देखिए हम आपको दिखा दें थोड़ा सा इसका लास्ट में जो हमने थोड़ा सा video जो बनाया था दोस्तों, इसका पंप पे जो हमारा टेक्समो का मोनो है वो भी आपको दिखा देते हैं। ये देखिए ये टेक्समो का पंप है दोस्तों, और ये जाम हो चुका है। और जाम होने में इसमें क्या कारण रहते हैं दोस्तों, देखिए इसमें रेत दिख रही है हमको बाहर से भी, तो हमको जहाँ तक लगता है इसमें रेत की प्रॉब्लम है। इसमें जो होल में रेत वगैरह मिट्टी होगी तो उस कारण से जाम हो चुका है। तो इसको हम खोल के और आपको फिटिंग करके दिखाएंगे पूरा, तो video पे बने रहे दोस्तों। तो चलिए हम जल्दी से इसको खोलते हैं। तो दोस्तों देखिए हमने ये नट इसके खोल दिए हैं, ये चार नटों पे इस तरह से कसा हुआ रहता है दोस्तों, और इसको फिर हमको बाहर निकालना होता है। तो देखिए इसको खींच के हम बाहर निकालेंगे और इसको खोल के हम आपको दिखाएंगे भी सही कि इसमें क्या प्रॉब्लम थी दोस्तों और इस कैसे इसको फिट किया जाता है। ये टेक्समो कंपनी का पंप है दोस्तों हमारा। देखिए इस तरह से हमको खींच लेना होता है इसको, ये निकाल के। तो देखिए दोस्तों इसमें यहाँ पे एक रबर रिंग लगी हुई रहती है, और देखिए ये हमने ऐसा कैसा पूरा पंप हमारा निकल चुका है दोस्तों, और ये 20 का पंप है। तो सबसे पहले हमको क्या करना है दोस्तों, ये नट निकाल लेना है देखिए, और ये ऊपर वाला बावल जो हमारा बूच रहता है, इसमें बूच चलता है दोस्तों, इसको टॉप बूच बोलते हैं। तो ये हमको निकाल लेना सबसे पहले। तो देखिए इसमें मिट्टी दिख रही है दोस्तों, हमको रेत दिख रही है। और ये देखिए इसमें छोटी-छोटी चाबी लगी हुई थी दोस्तों उसमें हमारे स्लो में। ये देखिए दोस्तों इस प्रकार से इसमें मिट्टी लगी हुई है, और इसका कारण यही रहा है दोस्तों कि इसमें मिट्टी गई और जो हमारी बारीक रेत आती है दोस्तों वो गई, उस कारण से ये जाम हो गया हमारा पंप दोस्तों। तो इसमें ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होगी दोस्तों, ये इसमें रेत जाने के कारण से ये जाम हो गई है, और इसी कारण कस्टमर की मोटर भी जल गई है दोस्तों। तो इसकी मोटर की वाइंडिंग भी करेंगे हम, तो मोटर की वाइंडिंग आपको नेक्स्ट video में दिखाएंगे, उसमें क्या डाटा लगा है, कितने टर्न लगे हैं, सारी जानकारी देंगे। तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आज हम आपको इस video में इस पंप को खोल के और फिटिंग करके दिखाएंगे। तो दे-, देखिए दोस्तों इस तरह से पूरे पंप में हमारी रेत इसमें जा चुकी है, उस कारण से ये जाम हो गया है दोस्तों। तो आपको हम पंप खोल के dikha rahe हैं पूरा और इसको बाद में आपको फिटिंग करके भी दिखाएंगे किस प्रकार से हमको इसको फिटिंग करना है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, हमारा पंप किन किन कारणों से जाम होता है वो भी आपको दिखा बता देते हैं दोस्तों। जाम होने के बहुत से कारण रहते हैं दोस्तों। एक तो हमारा रेत मिट्टी अगर चली जाएगी तो भी हमारा जाम होगा दोस्तों, ये इसमें हमारी रेत मिट्टी गई है उसी कारण से ये जाम हुआ। दूसरा दोस्तों, अगर पंप किसी ने सेटिंग किया हो, फिट किया और सही से अगर सेट नहीं हुआ तो भी हमारा पंप जाम हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि वो सही से गैप अगर उसमें सेटिंग नहीं करेंगे तो भी उस कारण से जाम हो जाता है। और दूसरा कारण क्या होता है दोस्तों, हमारे बोरवेल में अगर पानी नहीं है और हमने मोटर जैसे हमारी चल रही है और पाँच या दस मिनट या आधे घंटे चलने के बाद में हमारे बोरवेल में पानी ख़त्म हो गया, पानी छोड़ दिया। बहुत से बोरवेल ऐसे रहते हैं दोस्तों गर्मी के समय पे जिनमें पानी मुश्किल से पंद्रह मिनट या दस मिनट या आधा घंटे मोटर हमारी चलती है और पानी छोड़ देती है दोस्तों। जब उस कंडीशन में क्या होता है, मोटर अगर चली चलती रहती है हमारी पानी छोड़ने के बाद में दोस्तों, तो उस कंडीशन में हमारे ये बाउल एम्पुलर सेट जो रहते हैं ये प्लास्टिक के रहते हैं दोस्तों, तो ये हमारे चिपक जाते हैं दोस्तों, तो उस कारण से हमारा पंप जाम हो जाता है। एक कारण वो भी रहता है दोस्तों। और अधिकतर उसी कारण से गर्मियों में जब हमारी ये पंप की दिक्कत आती है उसी कारण से आती है दोस्तों, क्योंकि हमारे बोरवेल में पानी कम हो जाता है उस समय पे और उस कारण से हमारा पंप जाम हो जाता है। हम क्या करते हैं दोस्तों, पानी मोटर चालू कर दी और हम पानी भर रहे हैं और किसी ने ध्यान नहीं रखी और मोटर ने पानी छोड़ दिया, और छोड़ने की स्थिति में अगर हमारी मोटर चल रही है तो मोटर हमारी गर्म होने के बाद में ये बाउल एम्पुलर हमारे चिपक जाएंगे और उस कारण से हमारी मोटर भी अगर ज़्यादा देर तक चलती रही तो मोटर भी हमारी जल जाती है दोस्तों। तो ये कारण रहते हैं, हमको हमेशा ध्यान रखना होता है। अगर गर्मियों के दिनों में अगर हमारा पानी ख़त्म हो जाए तो हमको मोटर इतनी ही देर चलानी जितनी देर हमारी मोटर पानी दे रही है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से हमने पंप पूरा खोल दिया है, ओपन कर दिया है। इस तरह से हमको खोल देना होता है। तो देखिए दोस्तों, इसमें ये जो दिख रही है आपको, ये रबर रिंग लगी हुई है दोस्तों। इसमें ये texmo का पंप है, इसलिए इसमें स्पेशल ये लगाई गई है और इसकी साइज भी अलग रहती है दोस्तों बाउल एम्पुलरों की। ये देखिए, हमने बाउल एम्पुलर इस प्रकार से जमा दिए है इसके, क्योंकि इसके बाउल एम्पुलर कुछ हम चेंज नहीं करेंगे तो हमने इस तरह से इसलिए जमा दिए है कि ताकि हम एक सीरियल वाइज वापस फिटिंग कर सके दोस्तों इनको। तो इस तरह से हमको जमा दिए। अब देखिए हम इसको फिटिंग करके दिखाते हैं आपको। तो फिटिंग करने में हमको किन बातों की ध्यान रखनी है दोस्तों।
और क्या करना होता है वो भी आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले हमको सेक्शन को धो लेना है दोस्तों। जो हमारा ये सेक्शन है ये हमने धो लिया, देख लिए, इसमें से भी हमने रेत वगैरह सब धो लिए दोस्तों। और ये देखिए इसमें ये जो स्लू लगी है ये हमारा कपल है और ये स्लू हमारी बूच में चलती है दोस्तों। इसमें इस प्रकार से सेक्शन हमने डाल दिया है। सबसे पहले हमको सेक्शन को इसमें डाल देना है दोस्तों, ये देखिए। और हम पंप नीचे ही फिट करेंगे, मोटर पे नहीं करेंगे दोस्तों ये, क्योंकि हमारा एक कंपनी का पंप है और हम इसमें बाउल इम्पेलर सेट चेंज नहीं कर रहे हैं, तो हमको सेटिंग की ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। इसमें कुछ भी हमको सिम वगैरह कुछ भी नहीं लगाना पड़ेगी दोस्तों। सीरियल वाइज हमको केवल फिट करना है। तो देखिए सबसे पहले हमको क्या करना है, पानी लेना है एक बाल्टी भर के दोस्तों, और उसमें सारे एम्पुलर बावल हमको धोना है अच्छे से। इस प्रकार से धो धो के हमको फिटिंग करते जाना है, ताकि इसमें जो भी मिट्टी वगैरह है दोस्तों और रेत वगैरह है वो हमारी इसमें ना रहे। उस कारण से हमारा ये पंप जाम हुआ है और ये समस्या उसी कारण से हमारी आई है। तो देखिए दोस्तों ये इस प्रकार से हमारी गैप रहना चाहिए सारे एम्पुलर और बाउल में, जितने भी हम अभी सेट करेंगे टोटल में ये गैप रहना है, रखना है दोस्तों हमको। ये फर्स्ट में हमने देख लिए दोस्तों, ये देखिए इसमें कैसा बुरादा और रेत थी। तो इस तरह से हमको बावेल को भी धो लेना है और धोने में दोस्तों <clears throat> हमको धो के फिट करते जाना है दोस्तों इसमें, और ये गैप भी हमको देखते जाना है। आप चाहे तो दो चार पाँच बावल फिट करके भी गैप देख सकते हो दोस्तों, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आपका अगर कंपनी का कोई भी पंप है तो आपको इतनी गैप देखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप बावल एम्पलर सेट चेंज नहीं कर रहे हो। अगर, अगर आप चेंज करोगे तो आपको दिक्कत आ सकती है दोस्तों उसमें, तो उसमें आपको सेटिंग देखना होती है। और देखिए ये जो छेद रहते हैं बने हुए, इनमें भी हमको देख लेना दोस्तों, इनमें अगर रेत घुसी हुई हो तो वो भी हमको निकालना है। ऐसा ही नहीं कि हमको पानी में केवल धो लेना है बाउल एम्पुलर और फिटिंग कर देना है। अंदर अगर घुस गए हो तो वो भी आपको निकालना, नहीं तो आपकी मोटर पानी कम देगी। देखिए ये छेद रहते हैं जो, ये हमारा साफ होना चाहिए दोस्तों। तो देखिए इस तरह से हम फिट कर लेना है। और सेटिंग का यही रहता है दोस्तों इसमें कि अगर कंपनी की आपकी मोटर है, जैसे ये हमारी टेक्समो की है, तो हमको इसमें ज़्यादा सेटिंग देखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी दोस्तों, इसलिए हम फटाफट इसको फिट कर देंगे, इसलिए देखना नहीं पड़ेगी दोस्तों। अगर हम इसमें बावेल एम्पलर अगर एक आध सेट भी अगर चेंज करते तो हमको सेटिंग का पूरा ध्यान रखना होता दोस्तों। देखिए ये सेम सेटिंग आ रही है हमारी, ऐसी ही हमारी सेटिंग आना चाहिए। तो हमको इसलिए ध्यान नहीं रखना है दोस्तों इसमें कि हम नया बाउल एम्पुलर सेट इसमें डाल नहीं रहे। अगर आप एक भी सेट अगर इसमें डालना नए डाल रहे हो तो आपको फिर सेटिंग सही से देखना है दोस्तों, उस चीज़ के आपको ध्यान रखना होती है इसमें। ये हम केवल हमारा पंप जाम हो गया था तो हम इसको वापस से साफ करके फिटिंग कर रहे हैं दोस्तों। तो इसमें हमको ज़्यादा सेटिंग नहीं देखना है, बस आपको टोटल बाउल एम्पुलर जो है हमारे उनको अच्छे से धो लेना है और धो धो के पानी में से निकाल के हमको डालते जाना है दोस्तों। तो चलिए ये देखिए, देख दोस्तों कितनी इसमें बहुत ज़्यादा रेत आ गई थी। और रेत आने का कारण बहुत सा ये भी रहता है दोस्तों कि हमारे जो नए ट्यूबवेल लगाते हैं हमारे नए भाई, जो नया ट्यूबवेल आप बोरवेल नया लगाते हो तो उसमें ये परेशानी ज़्यादा आती है दोस्तों, क्योंकि वो नया रहता है, साफ़ नहीं हो पाता है पूरी तरह। और कस्टमर क्या करता है कि मोटर को पूरी उतार देता है, जितना फीट अगर जितनी गहराई कर रही है उतने फीट पे पूरे पे उतार देता है, उस कारण से ये जाम होता है पंप दोस्तों। हमको क्या करना होता है दोस्तों, कभी भी अगर आपने नया बोरवेल लगाया हो तो मोटर को जितना हमारा, जैसे कि हमने 300 फीट करवाया है तो आपको मोटर पूरी 300 फीट नहीं उतारनी दोस्तों, उसमें 50-60 फीट हमको ऊपर ही रखना है, मतलब कि 250 या 240 फीट हमको उतारना चाहिए ताकि हमारा पंप इस प्रकार से जाम ना हो दोस्तों। आप पूरी उतार देते हो ना तो उसी कारण से हमारा ये पंप जाम होता है दोस्तों। और ये इसमें पूरा उतारने के कारण ही दोस्तों इसमें मिट्टी आ जाती है, जो रेत वगैरह से हमारा पंप भी ख़राब हो सकता है दोस्तों। तो इसी कारण से ये हमारा पंप जाम होता है। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है, अगर आप नया बोरवेल करवा रहे हो तो उसमें आपको पूरी तरह पूरा नहीं उतारना दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, हमने टोटल 10 बावल सेट लगा दिए हैं। ये देखिए, ये पूरे हमने 10 लगाए हैं, ये 20 का पंप है। तो 10 के बाद में हम इसमें मिडिल लगाएंगे दोस्तों, ये बूच वाला। ये देखिए, इसमें मिडिल हमको लगाना ज़रूरी है क्योंकि इसमें मिडिल सेफ्टी के लिए दिया गया है दोस्तों। हालांकि हमारे जो सादे पंप आते हैं वो पूरे 20 के भी बिगर मिडिल से भी चल जाते हैं, पर इसमें मिडिल लगाया गया है तो हम ये मिडिल लगाएंगे सबसे पहले। तो चलिए, पहले मिडिल के लिए हमको ये क्या करना है, हमको ये स्लू लगाना है दोस्तों। ये स्लू लगा देंगे हम, और इसमें छोटी सी चाबी लगती है वो भी लगाएंगे दोस्तों स्लू में। और लगाने के बाद में ये मिडिल देखिए दोस्तों, हमको ये मिडिल किस साइड से लगाना है वो भी आपको दिखा देते हैं। ये मिडिल को हमको ये वाला हिस्सा नीचे रखना है दोस्तों, ये वाला, और ये ऊपर रखना है। और ये जो यहाँ पे नीचे दोस्तों हमने एम्पुलर नहीं लगाना है दोस्तों। ये देखिए यहाँ पे एम्पुलर नहीं लगेगा हमारा, यहाँ पे स्लू लग के मिडिल लगेगा और एम्पुलर हमारा मिडिल के ऊपर लगेगा दोस्तों। तो देखिए ये एम्पुलर हम मिडिल पे लगा देते हैं इस तरह से। और दोस्तों इस प्रकार से हमको कोई सा भी पंप हो तो साफ करना हो अगर, तो इस प्रकार से आप सफाई उसकी कर सकते हो। अगर आपकी मोटर में आपके बाउल एम्पुलर सेट अगर चिपके नहीं हो गर्म होके, तो आप इस प्रकार से साफ करके फिटिंग कर सकते हो आसानी से। देखिए ये गैप देखिए, ये गैप हमारी सेम नीचे भी इतनी ही आ रही थी। आप चाहे तो आपको पता नहीं चले तो कुछ भी ऐसी लेके आप गैप को बराबर नाप के फिट कर सकते हो दोस्तों।
तो देखिए इस तरह से हमने इसको फिट कर देना है दोस्तों। और दोस्तों video हमारा पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर दिए ताकि आने वाले नए video के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे दोस्तों। और दोस्तों video को पूरा वॉच कीजिए कीजिए हमारे। हम बीच बीच में बहुत सी आपको ऐसी जानकारी देते हैं जो आपके बहुत काम की रहती है दोस्तों। जैसे कि हमने आपको इसमें बताया कि हमारा पंप किस किन कारणों के से जाम होता है दोस्तों और हमको क्या सावधानियाँ रखना पड़ती है दोस्तों। तो हम ये इस परेशानी से कस्टमर हमारा बच सकता है दोस्तों। तो कभी भी आप नया बोरवेल लगाएं तो हमको हमेशा ध्यान रखना है, मोटर को पूरी नहीं उतारना दोस्तों। पूरी उतारने से हमारा क्या होता है, पूरी गहराई पे अगर उतार दोगे आप तो उसमें नया बोरवेल रहता है दोस्तों हमारा, तो उसमें रेत मिट्टी वगैरह सभी रहता है दोस्तों। तो वो पंप में हमारे घुसने से हमारा पंप प्लास्टिक का रहता है दोस्तों ये पूरा इसका, तो हमारा पंप इसी कारण से इसका जाम हो जाता है। और उस कारण से आप मोटर बार बार चला के आजमाते हो और मोटर को भी जला लेते हो दोस्तों। और इसमें भी कस्टमर ने यही किया है सेम, इसने कस्टमर ने ये जाम होने के कारण इसकी मोटर भी जला ली है दोस्तों। तो इसकी हम मोटर की भी वाइंडिंग करेंगे, उसकी video आपको नेक्स्ट video में मिलेगी दोस्तों, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक भी हम डाल देंगे दोस्तों, आपको देखना है तो। टेक्समो कंपनी की है दोस्तों ये, और दो HP पे बीस का पंप लगा हुआ है दोस्तों ये। तो देखिए दोस्तों इस तरह से हमको फिट करके गैप देखते रहना है, और ये गैप हमारी रहना भी चाहिए दोस्तों, ऐसा नहीं कि हमको गैप ये पूरी ख़त्म हो जाए हमारी, तो ये हमको गैप रखते रहना है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों इस तरह से हमारा ये पंप इतना हमने फिट कर दिया है। देखिए आपको पूरा इसको कंप्लीट फिटिंग करके दिखाएंगे, तो video पूरा देखें। और video की स्पीड थोड़ी हमने दोस्तों बढ़ा रखी है ताकि video हमारा ज़्यादा बड़ा ना लंबा ना हो। आप चाहे तो इसकी, इसकी स्पीड कम करके भी देख सकते हो, सही से आपको समझ में नहीं आए तो दोस्तों। तो देखिए दोस्तों ये हमारा टॉप बूच है, ये जो हमारा टॉप पे लगता है, तो इसमें हमको स्लू लगती है और इसमें बूच, ये बूच में हमारी स्लू चलती है। तो सबसे पहले हमको ये स्लू डालना है दोस्तों। और स्लू में देखिए हमारे इसमें दो चाबी के इस प्रकार से कट बने हुए हैं। ये देखिए पूरे चाबी के कट नहीं है, इसमें दो कट बने हुए हैं और इस प्रकार की ये चाबी लगी है इसमें दोस्तों दोनों साइड से। तो ये चाबी हमको ज़रूर लगा देना है स्लू में, ऊपर वाली जो टॉप स्लू रहती है हमारी, देखिए इस तरह से लगा के और ये स्लू हमको डाल देना है इसमें।
ये देखिए इस तरह से स्लो हमको डाल देना है इसमें। बहुत ही आसानी से दोस्तों हमारा पंप फिट हो जाता है। और ये वाइसर लगा के हमको ये नट इसमें कस देना वापस से दोस्तों। तो चलिए नट टाइट कर देते हैं हम और फिर इसमें ऊपर का जो हमारा टॉप बूच रहता है वो भी लगाएंगे। तो चलिए दोस्तों, ये देखिए कसने के बाद में हमारी दोस्तों ये गैप रहना चाहिए और हमारा पंप भी अच्छे से फ्री हो गया है। और ये अब हम उसको टॉप बूच लास्ट वाला जो रहता है हमारा वो भी डाल देते हैं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों ये इस तरह से हमारा पंप पूरा कंप्लीट फिटिंग करना होता है हमको दोस्तों। और अब जो हमारा ये केसिंग है दोस्तों, ये इसका जो पाइप है इसको भी धो लेना दोस्तों अच्छे से, क्योंकि इसमें भी हमारी मिट्टी और रेत जाती है दोस्तों। तो इसको भी फिटिंग करने से पहले इसको भी हमको अच्छे से धो लेना है। देखिए ये इस प्रकार से हमको अच्छे से पानी डाल के साफ़ कर लेना है इसको। और चलिए अब इसको हम उसमें डाल के दिखाते हैं। इस तरह से हमको इसको खड़ा करके पाइप को डाल देना होता है दोस्तों इसमें। तो देखिए इस तरह से हमको इसमें डालना है इसको। और आपको बता दें दोस्तों, डालने में हमको एक चीज बात की ध्यान रखना है, इसमें हमारे नट पे कसा हुआ दोस्तों, ये थ्रेडिंग वाला नहीं है। तो ये जो कट लगी है ये इस कट के सामने हमारी आना चाहिए दोस्तों जस्ट। और ये, ये, ये वाली कट हमको इस कट से मिलाना है ताकि हमारे नट इसमें आ जाए आसानी से दोस्तों। तो देखिए हमने ये लगा दिए, अब हमको इसमें नट लगाना है दोस्तों। चार नट से हमारा ये टाइट होता है। तो इस जो ये कट लगी हुई है इसमें इस प्रकार से हमारी नट लगेगी ये दोस्तों। ये देखिए ये नट लगा के हमको इस तरह से एलंकी बाहर की साइड से हमको कस देना है इसमें। इस प्रकार से चार एलंकी लगी हुई रहती है दोस्तों इसमें। तो चलिए ये भी हम आपको लगा के दिखाते हैं। देखिए आपको एक लगा दी हमने, दूसरी हमको आपको और दिखा दे इसमें कि हमको किस तरह से लगाना है ये। ये देखिए इस तरह से हमारी एक साइड कम रहती है और एक साइड ज़्यादा मोटाई रहती है इसकी। देखिए दोस्तों, तो ये ऊपर की साइड रखना है हमको ज़्यादा वाला हिस्सा दोस्तों, और इसको नट को लगाना है और इसमें डाल देना है दोस्तों इसको, और कस देंगे। चारों नट को हमको पहले डाल देना है और फिर हमको इनको टाइट करना है दोस्तों। एक एक नट डाल के हमको इनको टाइट नहीं करना है, नहीं तो हमारे इसके छेद जो है वो सही से मिलेंगे नहीं दोस्तों। तो हमको चारे पे, चारों एलंकी पहले डाल देना है इसमें और फिर इसको टाइट करना है। तो चलिए इसको टाइट करके दिखाते हैं हम आपको और देख बताते हैं आपको किस तरह से हमारा बहुत ही बढ़िया तरीके से ये पंप फ्री हो जाएगा दोस्तों।
तो देखिए दोस्तों, हमारा पंप इस तरह से फिटिंग किया जाता है और ये टेक्समो कंपनी का पंप था दोस्तों। ये एलंकी है दोस्तों, इस तरह से हमको एलंकी डाल के चारों नट को अच्छे से टाइट कर देना है। तो चलिए हम जल्दी से नट हमारे टाइट कर देते हैं दोस्तों। तो इस तरह से हमको टाइट कर देना है ये, और ये बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारे नट टाइट होने के बाद में हमारा पंप एकदम बढ़िया हो जाएगा और एकदम कंपनी जैसी फिटिंग हो जाएगी दोस्तों इसकी। तो इस तरह से आपको कोई भी जाम पंप आए तो उसको फिटिंग करना होता है दोस्तों खोल के। तो देखिए दोस्तों, इस video में हमने आपको इस पंप के बारे में पूरी जानकारी दी है और video हमारा पसंद आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। देखिए ये हमने फिट कर दिया है और देखिए ये हमारा पंप कितना बढ़िया तरीके से फ्री हो चुका है दोस्तों। इस तरह से हमारा पंप बहुत बढ़िया तरीके से फ्री हो गया है। देखिए कितना बढ़िया तरीके से फ्री हो गया है। तो इस तरह से हमको हमारे पंप को फ्री करना होता है और ये ऊपर नीचे हमारी गैप भी रहना चाहिए दोस्तों इसमें। तो ये हमारा पंप फ्री हो गया है। इसके बाद में हम देखिए दोस्तों, ये पूरा इस तरह से हमारा पंप कंप्लीट हो चुका है। तो देखिए दोस्तों, एक बार और दिखा दें आपको हम, ये टेक्समो का पंप है हमारा, टेक्समो कंपनी का। तो चलिए दोस्तों, आज की video में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you for watching my video.